ठीक किसी प्रकार ये है देहरदून तो देहरदून एक शहर है तो शहर तो भारत देश में बहुत सारे हैं ठीक है देहरदून गी एक शहर है दिल्ली भी एक शहर है ठीक है लखनो एक शहर है लेकिन क्या सभी शहरों के नाम देहरदून है नहीं देहरदून एक ही शहर का ना तो उसे हम व्यक्ति वाचक संगय कहते हैं, व्यक्ति वाचक का मतलब होता है जो इसी एक के लिए लिए फिर है साई मंदिर, मंदिर बहुत सारे हैं, लेकिन क्या सभी मंदिर का नाम साई मंदिर होता है, साम मंदिरों के नाम अलग होते हैं, कोई दुर्गा मंदिर होता है, को खिलाडी बहुत सारे हैं, जाती वचक का मतलब होता है, जो एक नाम बहुत सारे लोगों के लिए प्रयोग में लाया जाए है, तो खिलाडी तो बहुत सारे हैं, आप पार्क में जाते हैं, जितने भी बच्चे खेलते हैं, सब खिलाडी हैं, आप क्रिकेट का खेल देखते है जो भी खेलाड़ी हरते हैं लेकि सब खेलाड़ों के नाव अलग होते हैं ठीक उसी प्रकार शिक्षक्षक, शिक्षक वाएनी Teacher तो स्कूल में तो बहुत सारी टीचर होते हैं चीक है लेकिन जैसे आपकी जो टीचर है वह कविता है سब ऐस टो क्या, जितनी भी इसाईी श्कूल के अंदर जो टीचर है, जो अध्यापक है, सबका नाम कवीता है? नहीं तो हमारा जो शिक्षक शब्द है वो जाती वाचक है क्योंकि में सल्जाई होते हैं लेकिन जब हम उनका नाम बताते हैं तो वो हमारा विर्ती वाचक सरी है लड़की छीक है आप कप्षा में भहास सारे लड़की है तो लेकिन क्या सभी का नाम सौमया है या सभी का नाम सौमयता है ऐसा नहीं है ना सब के नाम अलग है किसी का नाम हंशिका है किसी का नाम तेजस्वी है लेकिन है तो सारे लड़की है तो लड़की जो शब्द है, वो सभी के लिए प्रयोग किया जाता है इसलिए वो जाती बचक सेग है, ऐसे ही कार आप शड़क पर देखते हैं कितनी सारी कार चलती है लेकिन क्या सारी कार आल्टो पार हैं? नहीं ठीक है, कार शब्द जाती बचक है क्योंकि हम सारी गाड़ियों के लिए सारी कारों को कार कहते हैं लेकिन हर कार का नाप और मॉडल अलग होता है तो वह वेक्ति वाज़ा के अब हैंगे भाव अचसे वह जो मैंने आपको भी बता है जब हमारे अंदर किसी चीज को देखकर भाव उत्पन होता है या कोई दशा ऐसी होती है जैसे हम बोलेंगे कि एक बच्चा अपने बच्चपन में शैतानी करता है तो बच्चा शब्द भी संग्या है वो अपने होता है अब अस्थारी से कहते है ताइम आप समझ पाएंगे ताइम उस ताइम का नाम बच्चों के छोटे ताइम का नाम हमने बच्पन रखा हुआ है तो किसी लिए वो संग्या है लेकिन वो जो समय है उसे हम फील करते हैं एसी है मित्रता यानि कि आपके और मेरे बीच म मित्रता है चीक है मैंने बोला आपके और मेरे बीच में अच्छी सी दोस्ती है तो क्या दोस्ती किसी का नाम है नहीं हम ऐसा फील कर रहे है क्योंकि मुझे आपके साथ अच्छा लगता है रहना आपको मेरे साथ हमारे बीच में दोस्ती है तो हमने उस अच्छी फीलिंग क अंदर खटास होती है क्योंकि हमने निभू को चक्कर देखा और उसका जो स्वाद हमें लगा हमने उसका नाम खटास रखा है अभी हम करेला चखेंगे उसका जो स्वाद होगा वो खटा नहीं होगा वो खटास नहीं होगा वो होगा कड़वापन तो हमने उसका जो नाम रख तक में इनको दुबारा से पढ़ना है यह आपको पेज नमबर 20, 21, 22 इसको बहुत ध्यान से आपको पढ़ना है और आपको जो कारे करना है वो है पेज नमबर 23 पर कोशन नमबर 2 इसको आप छोड़ दीजेगा ठीक है कोशन नमबर 2, 3, 4 यह दीए कोशन नमबर 2 यह आपको ग्रह कार रहे है कोशन नमबर 2, 3, 4, 5 यहां तक आपको अपनी बुक के अंदर कारे करना है ठीक है और अभी मैं आपको एक और कारे इसमें कराती हूँ अब हम अंतर देखेंगे व्यक्ति वाचक और जाति वाचक में च